नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Prakash Rangwala में। दोस्तों, आज अपने ब्लॉग में हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने चल रहे हैं, जिस प्रोडक्ट के बारे में चल रहे हैं, वो एक वाटरप्रूफिंग प्रोडक्ट है। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि डॉक्टर Fixit Waterproofing की एक इंडिया में बहुत बड़ी कंपनी है और ये वाटरप्रूफिंग घर से रिलेटेड, जो घर की वाटरप्रूफिंग होती है उससे रिलेटेड बहुत से प्रोडक्ट बनाती है। उसका एक नया प्रोडक्ट है जो कि पिछले कई साल पहले आया है और ये काफ़ी डिमांडेड प्रोडक्ट है और ये बहुत ही बिकने वाला प्रोडक्ट बन गया है इस समय और इससे लोगों को बहुत ही वाटरप्रूफिंग में राहत मिल रही है। आज उसके बारे में रिव्यू करेंगे, उसके बारे में बताएंगे कि क्या है, कैसे वो लगता है, क्या उसके फ़ायदे हैं, कितनी कवरिंग है और कितने पैक में आता है और कितनी उसकी स्क्वायर फीट में रेट आता है उसका। तो दोस्तों, शुरू करते हैं अपना आज का ये पेंटिंग ब्लॉग। तो दोस्तों, आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में बात करने चल रहे हैं, जिस कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में बात करने चल रहे हैं, वो है डॉक्टर फिक्सिट कंपनी का। जो पिडिलाइट की डॉक्टर फिक्सिट कंपनी है वो है, उसका एक प्रोडक्ट है बहुत, ये अपना Roofseal TOP COAT जिसे कहते हैं, रूफ सील, ये, ये उसका डिब्बा है, रूफ सील टॉप कोट का डिब्बा है। ये इस तरीके से दिखाई पड़ता है, डॉक्टर फिक्सिट का ये लोगो है वो उस पर दिखाई पड़ेगा। दोस्तों, डॉक्टर फिक्सिट जो ये रूफ सील टॉप कोट जो है, ये एक वाटरप्रूफिंग प्रोडक्ट है जो कि छत के ऊपर लगाया जाता है। मतलब हम लोग रूफ में लगाते हैं, जो छत अपन लोग की होती है वहाँ से जो क्रैकिंग होती है उससे पानी आता है, उससे वाटरप्रूफिंग सीलन जब आने लग जाती है, उसकी वाटरप्रूफिंग करने के लिए हम लोग इस, इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसका टू इन वन है, दो तरीके का काम हो सकता है। एक तो ये heat reflecting, heat reflecting coating के साथ आता है जो कि नॉर्मल जो घर का तापमान होता है उससे 10 डिग्री को ठंडा करता है। कहने का मतलब ये है कि अगर हमारा जो रूम है जो वो फर्स्ट फ्लोर पे है, उसके ऊपर कोई छत मतलब कोई भी रूम नहीं बना हुआ है, वो पूरी पूरी छत है, तो वो बहुत जल्दी सूरज की रोशनी पड़ने से बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा एसी कूलर वगैरह सही तरीके से नहीं काम करता है और बहुत थोड़ा बिजली का बिल बढ़ना शुरू हो जाता है, बिजली का बिल काफ़ी बढ़ जाता है क्योंकि एसी वो सही तरीके से काम नहीं करता, कूलिंग सही तरीके से नहीं आती। उसके लिए ये हीट रिफ्लेक्टिंग कोटिंग अगर हम लोग छत पे लगाते हैं तो कंपनी का कहना है कि 10 डिग्री तक वो नॉर्मल पेंट के मुकाबले, नॉर्मल छत के मुकाबले ये आपके घर कमरों को ठंडा करेगा। दूसरा, ये पीयू हाइब्रिड टेक्नोलॉजी होती है जो कि इसका जो मटेरियल होता है वो नैनो फाइबर होने की वजह से इसमें जो इसकी थिकनेस है वो बहुत मजबूत हो जाती है। नैनो फाइबर का मतलब उसमें कुछ ऐसे फाइबर्स के रेसे डाले जाते हैं बहुत छोटे-छोटे, जो कि पेंट को आपस में बांध के रखता है और उस वाटरप्रूफिंग कंपाउंड को छत पे लगने के बाद उसको संभाल के रखता है और जल्दी वो ख़राब नहीं हो पाता, जिससे नैनो फाइबर की वजह से इतनी मजबूती मिलती है कि वो जल्दी धूप गर्मी बरसात से ख़राब नहीं होता।
ये ऐसा प्रोडक्ट है कि जिसके ऊपर हम आसानी से चल फिर सक सकते हैं, हल्का फुल्का कुछ काम भी कर सकते हैं। ये इस तरीके का प्रोडक्ट है कि इसमें प्राइमर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। छत को जब हम लोग इसको यूज़, छत में जब हम लगाते समय हम लोग इसको यूज़ करते हैं तो इसमें प्राइमर लगाने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती है। इसकी खुद सेल्फ सेल्फ प्राइमिंग है, वो भी मैं आपको बताता हूँ लगाने के तरीके में कैसे। दोस्तों इस ये सबसे बड़ा इसका जो कंपनी का आ, वो है कि कंपनी इसमें सात साल की वारंटी देती है। सात साल की वारंटी देती है वाटर प्रूफिंग की। अगर आपने अपने छत पे इसको लगाया है तो कंपनी का कहना है कि ये पूरी तरीके से वाटर प्रूफ प्रोडक्ट हो जाएगा, आपकी छत हो जाएगी और उसमें से पानी बिल्कुल भी रिस्क नहीं आएगा और नीचे आपका कोई सीलन नहीं आएगा। दोस्तों डॉक्टर फिक्सिट कंपनी का है। डॉक्टर फिक्सिट कंपनी जो कि मार्केट में लीडर है वाटर प्रूफिंग में और बहुत सालों से नई नई चीज़ों को लेके आ रही है और वाटर प्रूफिंग ये उसका एक नया प्रोडक्ट है। यूज़ करने पे ही पता चलेगा और इसको लगाने का जो तरीका है वो कुछ इस तरीके से मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों इसको लगाने का तरीका बिल्कुल ईजी है। ये आप ना अपने नॉर्मल पेंटर से भी लगवा सकते हैं और जो कंपनी के ट्रेंड पेंटर हैं उनसे भी लगाया जा सकता है। इसमें करना कुछ नहीं है। सबसे पहले जिस छतों पे हमको इसको यूज़ करना है उसकी सफाई करानी है। उसको अच्छे से, उसमें अगर काई लमी है, उसमें अगर हमारा कहीं क्रैक है तो उस क्रैक को, अगर क्रैक बहुत हल्के हैं, हेयर क्रैक हैं, तो डॉक्टर फिक्सिट का क्रैक सील आता है, उसको हेयर क्रैक्स में भरा जा सकता है। क्रैक्स बड़े हैं तो हम लोग उसमें थोड़ा सीमेंट और बालू को मिला के उसमें U R P, doctor Fixit Pedigree U R P एक प्रोडक्ट होता है, लिक्विड दूध की तरह होता है, उसको उसमें मिक्स करके, जो कि पॉलीमर होता है, जो बड़े जो क्रैक्स होते हैं उसको फिल अप कर दिया जाता है। कर देने के बाद फिर उसकी अच्छे से धुलाई कराई जा सकती है। सफाई और धुलाई कराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप सफाई और धुलाई अगर अच्छे से नहीं कराएंगे तो वो प्रोडक्ट जाके गंदगी में चिपकेगा और धीरे धीरे जब जब फिर वो उखड़ना शुरू हो जाएगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जब इस प्रोडक्ट को हम लोग लगाएं तो अपना सफाई कराना बहुत ज़रूरी है छत की, ठीक है। पहला कोट, सबसे पहली बात हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सफाई करा देंगे छत की। अच्छी सफाई हो जाने के बाद जहाँ क्रैक वगैरह है वो सब फिलअप करने के बाद सबसे पहले इसकी सेल्फ प्राइमिंग करी जाती है। सेल्फ प्राइमिंग का मतलब होता है कि एक लीटर जो ये पेंट होता है, मतलब ये जो डॉक्टर फिक्सिट का Roofseal TOP COAT है, उसमें आधा लीटर पानी मिलाएंगे, मतलब एक लीटर में हाफ लीटर पानी मिलाना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद पूरी छत पे जहाँ जहाँ भी आपको लग, इसको आपको लगता है वाटर प्रूफिंग की ज़रूरत है, पूरी छत में इसको अच्छे से ब्रश से या रोलर से इसको लगाना है। आपको ये भी ध्यान देना है कि जो छत के कोने हैं, जहाँ पे छत ख़त्म होती है, वहाँ से इसको उठाते हुए एक फीट तक उस कॉर्नर से ऊपर भी उठा लेना है। जो ऊपर की जो बाउंड्री होती है उस पर भी आप एक फीट तक उठा लीजिए उसको। नाली वैली के पास जो जहाँ से पानी निकलने की नाली वहाँ होती है उस पर भी थोड़ा इसको अच्छे से लगाना है। पहली कोटिंग आपको लगानी है, सेल्फ प्राइमिंग की तरह, जिसमें कि एक लीटर में आधा लीटर पानी मिलाना है, पहला कोट लगाना है। छः घंटे उसके बाद आपको छोड़ देना है सूखने के लिए, अच्छी तरीके से सूख जाए। फिर उसके बाद जो इसका फर्स्ट कोट जो लगाना है, top coat, first coat top coat लगाने के लिए इसमें बिल्कुल भी पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, पानी मिलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसको डायरेक्ट उसी तरीके जिस तरीके से प्रोडक्ट है उसको मिक्स करना है अच्छे से कपड़ों से, डंडों से, और फिर इसके बाद ब्रश से या रोलर से इसको हमें अपने छत पे लगाना है। अगर आप उसको वर्टिकल लगा रहे हैं, पहले पहला कोट आपने वर्टिकल, अगर आपने सीधा ब्रश लगाया है तो सीधा ब्रश, या रोलर से लगा रहे हैं तो सीधा एक ही ही डायरेक्शन में उसको लगाते चलना है पूरा, ठीक है। फिर उसके बाद छः घंटे इसको छोड़ देना है सूखने के लिए। जब अच्छे से सूख जाता है तो उसके बाद इसका दूसरा कोट लगाना है जिसमें भी पानी नहीं मिलाना है। दोस्तों अगर हम दूसरा कोट जब लगाएंगे तो जिस जिस डायरेक्शन में हमने पहला कोट लगाने उसके जस्ट उल्टा हम उसको बेड़े में, जैसे अगर हमने वर्टिकल लगाया तो हॉरिजॉन्टल में उसको हमें दूसरा कोट लगाना है। दूसरा कोट जब लग जाएगा तो उसके बाद हम लोगों को इसको 24 घंटे सूखने के बाद 24 घंटे के लिए सूखने के लिए छोड़ना पड़ेगा। 24 घंटे छोड़ने का मतलब ये होता है कि अच्छे से सूख जाए, दीवालों ज़मीनों में अच्छे से अच्छे से जाके वो पूरी तरीके से पैच लग जाए और उसको अच्छी ग्रिप बना ले, जिसकी वजह से आगे ये उखड़ने नहीं देता। क्योंकि एक पूरी तरीके से एक रबराइज कोटिंग बन जाती है आपके छत पे, पानी आपको जाने भी नहीं देगा। कभी भी आपका जब छत पे हल्की हेयर क्रैक्स वगैरह आएगी तो ये पेंट ही स्ट्रेचेबल होके अपने हिसाब से उसको मैनेज कर देगा। दोस्तों ये उसका तरीका है लगाने का, और इसमें कोई ऐसा टेक्निकल काम नहीं है जिसको आ, किसी टेक्निकल से कराया जा सके या कोई ऐसा आ, बंदे को कराया जा सके जो कि बहुत जानकार हो। इसको नॉर्मल अपने पेंटर से भी कराया जा सकता है। दोस्तों कवरेज की बात करें तो अगर हम ये पहला कोट जो सेल्फ प्राइमिंग का आ, करते हैं उसमें जब 50% अगर पानी मिला के एक लीटर में जब हम लोग इसको लगाते हैं तो एक लीटर में ये 90 स्क्वायर फीट एरिया कवर बहुत आसानी से कर लेता है। 90 स्क्वायर फीट एरिया जब कवर करता है जब कि हम लोग इसमें 50% पानी मिलाते हैं, और जब बिना पानी मिलाए हम लोग करते हैं तो ये 10 से 12 स्क्वायर फीट ही कवर करता है। और इतना ही हमें निकालना है। 10 से 12 स्क्वायर फीट से अगर हम लोग ज़्यादा निकालेंगे, कहीं पतला या कहीं मोटा लगाएंगे तो ये सही तरीके से वाटर प्रूफिंग नहीं कर पाएगा या सही तरीके से Heat Proofing नहीं कर पाएगा। इसके लिए ज़रूरी है कि ये 10 से 12 स्क्वायर फीट ही इसको कवरिंग निकाली जाए और एक एक समानता में, एक मतलब एक नॉर्मल तरीके से जैसा जैसा लेयर हम लेके चल रहे हैं वैसा ही कोट लगाया जाए, पहला और दूसरा। तो ये बिना पानी के जब हम लोग दो कोट लगाते हैं तो ये 12 स्क्वायर फीट एरिया कवर करेगा। दोस्तों इसकी पैकिंग मैं आपको बताऊं, इसकी पैकिंग जो है एक लीटर चार लीटर, दस लीटर और बीस लीटर की पैकिंग में ये इजीली अवेलेबल है मार्केट में और बहुत आसानी से जहाँ पेंट शॉप है और जहाँ डॉक्टर फिक्सिट के सामान मिलते हैं वहाँ आसानी से मिल जाता है। बात करते हैं दोस्तों इसकी कॉस्टिंग कितनी आती है। दोस्तों अगर हम लोग अगर लीटर के पैक में लेने चाहते हैं तो कंपनी का जो इसमें जो कॉस्टिंग जो है एक लीटर की जो कॉस्टिंग इन्होंने लिखा है तीन सौ तीस रुपये का पर लीटर, मतलब थ्री थर्टी का पर लीटर ये देते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे थ्री थर्टी की जो इसकी कॉस्टिंग है वो लीटर की कॉस्टिंग है। जो बड़ी बकेट लेंगे उससे बड़ी बकेट लेंगे दस की या बीस लेंगे वो थोड़ी सस्ती हो जाती है। लमसम अगर हम लोग बीस लीटर की अगर बकेट लेते हैं तो लमसम वो फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड के लमसम में मिलती है, ठीक है। बट अगर हम लोग कवरिंग के इसको नापते हैं कि अगर हम लोग की कितनी कवरिंग आती है स्क्वायर फीट के हिसाब से क्या रेट आता है, तो इसको दो पार्ट से बांटा बांटा जा सकता है। अगर हम लोग इसको विथ मटेरियल, अगर हम किसी कॉन्ट्रैक्टर से या किसी ऐसे लोगों से बात करते हैं कि जो विथ मटेरियल, लेबर और मटेरियल दोनों साथ में हो, तो लगभग वो twenty to twenty five rupees square feet ये आसानी से किया जा सकता है। इतने में मतलब ना कॉन्ट्रैक्टर का नुकसान होगा ना मालिक का नुकसान होगा। और अगर नॉर्मल केवल प्रोडक्ट की बात करते हैं तो प्रोडक्ट लगभग बारह से पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट, मतलब twelve to fifteen rupees square feet में इसकी कॉस्टिंग आ जाती है, जिसमें कि प्राइमर कोट और दो कोट, मतलब बेस कोट और टॉप कोट में दो कोट हमारा ये Roofseal TOP COAT होता है। और लेबर की केवल अगर सेपरेशन लेबर की कॉस्ट की बात करें तो लेबर की कॉस्टिंग लगभग आठ से दस रुपये स्क्वायर फीट ईजिली लेबर इसको कर देते हैं। जो हमारे नॉर्मल पेंटर भाई होते हैं और जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, इसको आठ से दस रुपये में बहुत आसानी से किया जा सकता है। ओवरऑल अगर मान के चलते हैं कहीं किसी स्टेट में ज़्यादा लेबर महंगी है, किसी में कम है, तो ये वेरिएबल हो सकता है अलग-अलग, लेकिन ओवरऑल बीस से बाईस रुपये स्क्वायर फीट में ईजिली ये आपका छत आसानी से वाटर प्रूफिंग और हीट प्रूफिंग हो सकता है। दोस्तों ये प्रोडक्ट जो है कि मार्केट में अभी पिछले दो तीन सालों से दिखना शुरू हुआ है और डिमांडेड प्रोडक्ट है, लगाना आसान है, वाटर प्रूफिंग में आसान है। इस समय जिस तरीके से बरसात का मौसम चल रहा है, लोगों के छत चू रहे हैं, लोगों का घर में सीलन आ रही है, उसमें ये प्रोडक्ट बहुत ही कारगर है और बहुत डिमांडेड प्रोडक्ट है। आप लोग इसको यूज़ कीजिए। इसको एक चीज़ और ध्यान रखना है कि रनिंग, जब हमारे यहाँ रनिंग वाटर हो रही है, मौसम बहुत ख़राब है, सूखने का समय नहीं हो मिल पा रहा है इसको, तो थोड़ा सा इसको लगाने का अवॉइड कीजिए। जैसे अगर थोड़ा एक हफ्ते तक धूप अच्छी है और सही तरीके से मॉइस्चर में नहीं है, मतलब धूप अच्छी निकली है, गर्म धूप हो, मतलब माहौल हो, तो उसमें इसको लगाना आसान रहता है और अच्छे से ये सूखता है। अगर, अगर बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है या रुक रुक के बारिश हो रही है तो उसमें इसको अवॉइड ही कीजिए लगाना, क्योंकि महंगा प्रोडक्ट अगर हम लोग सही तरीके से नहीं लगाएंगे तो इसका जितना आपको फ़ायदा सोच रहे हैं उसका नुकसान मिलेगा।
तो दोस्तों, ये एक ऐसा छोटा सा रिव्यू मैंने बनाया है कि क्या है प्रोडक्ट, क्यों है और क्यों इतना डिमांडेड हो रहा है धीरे धीरे मार्केट में, क्योंकि इसको लगाना आसान है, बहुत इजी है, बहुत आसानी से इसको लगाया जा सकता है और बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग नहीं है। वाटरप्रूफिंग की जो वारंटी है वो सात साल की कंपनी दे रही है। वो जो वारंटी हो रही है वो अपना कॉल सेंटर में फ़ोन करके जो कस्टमर से, मतलब जिस डीलर को कस्टमर को वारंटी चाहिए वो डीलर से कस्टम अपना बिल लेके अपनी वारंटी रजिस्टर करा सकते हैं। प्लस डॉक्टर फिक्सिट के जो वेबसाइट है या डॉक्टर फिक्सिट का ऐप है वहाँ पे जाके अपनी वारंटी रजिस्टर करा सकते हैं। तो दोस्तों, एक ये छोटा सा रिव्यू रहा है और एक छोटा सा इस प्रोडक्ट के बारे में हमने अपनी राय रखी है। आप लोग भी इसको यूज़ कीजिए, प्रोडक्ट अच्छा है हमारे हिसाब से और डिमांडेड प्रोडक्ट है। जैसा कुछ भी लगता हो, आप लोग को कुछ भी समझ में आता हो इस प्रोडक्ट के बारे में या कुछ भी जानना चाहते हो तो हमारे जो कमेंट बॉक्स है उसमें लिखिए, हम कोशिश करेंगे जवाब देने की, क्योंकि इतने क्वेश्चन आते हैं कि सारे के जवाब देना बड़े मुश्किल हो जाते हैं, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगा सबका जवाब देने के लिए। दोस्तों, मैं अपने इंस्टाग्राम में भी अपने धीरे धीरे कई स्टोरी भी डाल रहा हूँ और बहुत कुछ आप लोग के लिए नया लेकर आऊँगा, तो प्लीज़ हमारे इंस्टाग्राम में भी जुड़ें, जो कि वही Prakash Rangwala के नाम से ही इंस्टाग्राम का जो अकाउंट है हमारा वो है। तो आज अपने ब्लॉग में बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट ब्लॉग में फिर हम आपको एक नई जानकारी देंगे पेंट से रिलेटेड, वाटरप्रूफिंग से रिलेटेड, पेंट कंपनियों के बारे में हो सकता है किसी के बारे में। आज के लिए बस इतना ही करते हैं। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आ रहा हो और मेरे ये वीडियो पसंद आ रहे हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को बताइए कि मैंने एक ऐसा चैनल बनाया है जिसमें कि पेंट से रिलेटेड और पेंट कंपनियों से रिलेटेड बहुत सी बातें मैं आपको आगे भी चल के बताता रहूँगा। और प्लीज़ आज इतना ही <laughs> प्लीज़ आज इतना ही रखते हैं अपने ब्लॉग में। नेक्स्ट ब्लॉग में फिर से आपको एक नए प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देंगे या नई कंपनी के बारे में। तब तक के लिए thank you very much. जय हिंद।